हेलो अबरिवन वेलकम टो डॉक्षर केम आज लोग बात करना जा रहा है पी ब्लॉक पी वाइक्यू के बारे में जो 2023 के हैं पूरे कंप्रीट पी वाइक्यू करेंगे बोरान से लेके जैनाॉन तक सारा कुछ कंप्रीट करेंगे हम लोग इसी में ठीक है तो इससे पहले तु मैंने रिवाइस भी करवाया और प्रेसाइजली बता दिया कि यहां यहां से कोशन बन सकते हैं अब हम लोग 2023 के कोशन देख लेते हैं और यह देखते हैं कि जितना हमने पढ़ाया तो उससे कितना पूछा गया ठीक तो श्रेट अवे शुरू करते हैं और हमें अपने अप सब कुछ वेफसाइट पर सबकुछ पड़ा हुआ है पीवाई की वाले भी अपनी गूगल एक्सल पड़ी हुई है उस पर देख लेंगे जाके वहां से डाउनलोड हो जाईगी वर केवल सबसे पहले क्या करना है कि रिवाइस करना है पीडिएफ का प्रेंट आउट लेना तो उसे डाउनलोड कर लो और एप पे कुछ-कुछ चीज़े मिलती रही तो एप जरू डाउनलोड कर लो टैसरी दो ना लो एप जरू डाउनलोड कर लो ठीक है तो बात करते हैं पहले कोश्चन से शुरू करते हैं प्रोग्राम है ना पहला कोश्चन क्या कर रहा है पहला alkaline metals तो other alkaline metals के comparison में beryllium की क्या होती है reduction potential का होती है यह बिलकुल ठीक बात है और ऐसा इसलिए होता है क्योंकि जो hydration energy है क्योंकि size चोटा है size चोटा है B2 plus का तो hydration energy बहुत जादा होती है ठीक और atomization करना उसका मुश्किल होता है क्योंकि size चोटा होने वैसे cohesive forces जादा होंगे तो hydration energy जादा और size चोटा होने की वैसे यह दोनों ही बिलकुल सही बाते हैं क्योंकि जो reduction potential है वो hydration energy पे काफी कुछ depend करता है इसलिए जो reactivity series है और reactrochemical series है उसमें difference है तो mark कर पाओगे तो इसका जो answer आएगा सही वो answer आजाएगा क्या 2 आजाएगा इसका answer ठीक है next question पर move करते है assertion region last year काफी आयते तो next question देखते हैं क्या कर रहा है next question कर रहा है given below are the two statement one is leveled and assertion another is leveled as reason ठीक है assertion क्या कर रहा है carbon forms two important oxide CO and CO2 बिल्कुल ठीक बात है CO is neutral सही बात है whereas CO2 is acidic in nature ये तो बिल्कुल ठीक statement लिखा है यानि कि ये सही हो गया करा CO2 can combine with water in limited way to form carbonic acid whereas CO is sparingly solvent water तो ये भी बिल्कुल ठीक बात है और correct explanation भी है ठीक important oxide बना रहा है और neutral कैसे पता लग रहा है क्योंकि वो water के साथ क्या हो रहा है water के साथ वो water के साथ वो क्या बना रहा है acid बना दे रहा है H2CO3 बना दे रहा है तो CO2 की reaction जब हम कराएंगे water से तो क्या बन जाएगा H2CO3 बनता है ठीक तो इस तरह से हम लोग देख लेंगे है ठीक है तो यह correct explanation भी है यह explanation यह नहीं सही है कि CO2 बना है इसके बारे हम नहीं कह रहा है यह कहों के साथ इससे कैसे पता लग रहा है कि CO2 कैसी है तो यह correct explanation भी है तो आंसर इसका क्या जाएगा 2 ठीक है 35 questions हम लोग सारी करने वाले है 35-36 questions है जो भी है देख लेंगे अगला question फिर से statement वाला है करा given below are the two statements that decrease in first ionization enthalpy from boron to aluminium हम लोगों ने कली की lecture में पड़ा है कि boron aluminium में किसकी ionization energy जादा होती है boron की जादा होती है aluminium की कम होती है ठीक is larger than that of aluminium to gallium ठीक तो पहला statement तो सही लिखा हुआ है कि बिलकुल ionization energy का क्रमा में याद है secondary statement करा the d orbitals of gallium are completely filled जब d orbital gallium के completely fixed होते है तो इससे क्या होता है poor shielding होती है क्या होती है poor shielding होती है poor shielding के साथ क्या होता है poor shielding के साथ क्या होता है effective nuclear charge क्या होता है बढ़ जाता है जिससे की ऐसा होता है ठीक है तो यह पहला statement भी सही और दूसरा statement सही तो answer इसका क्या आगया 2 आगया simple सी बात है को ज्यादा दिक्कत की बात नहीं है अरे यार फिर से cold हो रहा है ऐसा कैसा हो गया अगला दिखते हैं lithium helium hydrate can be prepared by the following reaction किससे करा दें सिंपल बात है कि lithium hydrate की reaction करा दें किससे Al2 Cl6 से करा दें सीधे सीधे तो इससे 2 नहीं से balance बात में करतें पहले लिख दें क्या बनेगा LiAlH4 बन जाएगा प्लस LiCl बनेगा अब इससे balance करना है तो यहाँ पे Al2 है तो 2 कर दिया और 8 hydrogen चाहिए तो 8 कर दिया लीथिया में आपे आगए कितने इच्छे होगी balance ठीक तो आंसर इसकर क्या गया तू आगे सिंपल सी रेक्षान है कॉमन से से लिखी आ सकती है इसनों कोई ज्यादा कलाकारी करने के जरूवत नहीं है ठीक अगला कोशन क्या आगला कर रहा है अगला कर रहा है बोरिक आसे इस वाले सवाल आ रहा है और आसी सवालों फिर से पूछ सकते हैं क्या क्या क्यों स्ट्रोंग होते हैं और क्या होगा सबसे ज्यादा ऐसे क्यों होगा क्यों क्या देखते हैं इसमें कैसी बांडिंग होगी 5P 2P इसमें 4P 2P और इसमें 3P 2P और इसमें 2P 2P तो extent of back bonding समने चक किया था इसे extent of back bonding समने से चक किया था भाइस समझ में आ रही होगी बात बिलकुल अच्छे तरह से कोई इसमें दिक्कत की बात नहीं अगर तुमने लेक्चर वो ध्यान से सुना नहीं सुना तेर उसे देख लो पहले हैं उसमें सारे grand-line Silicon की सबस्किते पिर सिलिकौन की फ Are you जबनियान की इनके रेटाबश याद करने की ज़रुदत नहीं अगला क्याँ कह रहा है अगला कह रहा है अगला वो dcl2 in solid vapor state and very high temperature respectively अब अगर थोड़ी अकन लगाओ तो solid में कैसा होगा solid में वो polymer बन जाएगा थेंडा होगा तो polymer होने की tendency जादा है vapor में कैसा रहेगा vapor में dimeric रहेगा क्योंकि तूट गया होगा और very high temperature बिल्कुल ली टूड़ीया हुआ तो कैसा हो जाएगा monomeric हो जाएगा ठीक तो यह बिल्कुल सिंपल सी बात है आसानी समझ माने चाहिए तो answer क्या अगर कोई भी knowledge ना हो तो बोरिक आशेट के बिल्कुल BECL2 बारे पता भी ना हूँ क्क्राद समझेखेग्स है मृषा लुषे करने अगला कोशयं किया एक लिए अगला को कवस जो सेत्मेंट कारत करहा हैकच सब्सक्राद सब्सक्राइब इस हाई लैटिस एनरजी तो बोरॉन क्या होता है हार्ड होने की वज़य क्या होती है यह तो इसमें एक्प्राइशन की बात ही नहीं पूछ रहा तो यह तो बहुत ही बड़ी बात होगी दोनों स्टेट्मेंट ही होता है यह तो हमनों नहीं देख रखा पहले जब लोगों के कोश्चन से में ज्यादा एक्स्प्रेन नहीं लेकिन फिर भी हमनों एक कमेंट्मेंट ऐसा लिया है कि सारे 2023 के पीवाई क्यूस करेंगे तो से करा देंगे नहीं पूर बीएफ़ और से रेक्शन कराएंगे तो क्या बन ठीक आराम से बन जाएगे और अमोनियम गैस निकल जाएगी ठीक इसमें कोई दिखकत है यह अमोनियम फ्लॉरेड बनाते है न अप्लस हैच्छ बनाते है न ठीक तो आसानी से भी समझ में आगया तो अंसर इसका 2 आगया सिंपल है न बहुत ही निहाइती सलसावाल है पीव यह बिल्कुल गलत बात है क्लोडिन उक्साइटज के एंटेटल करने कि नहीं होती है केवल पर क्लॉरड अटा ओधेवन में ज्मिysis नहीं करते है कंप इस सिट रेक्ञें से जल्दी करेगा उसकी reactivity ज्यादा मानी जाएगी तो इसका आंसर क्या जाएगा one is false and second is true ठीक अगले कोशन चलते है अगला कोशन क्या कर रहा है कि for a good quality cement the ratio of silica to aluminium is found to be यह वैसे 2.3524 होता है तो आंसर इसका 3 mark कर देता है और यह question अब irrelevant है क्योंकि अब cement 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 के बारे में ज्यादा पूछा नहीं मिला सकते है ठीक अगले question पर चलते हैं अगला question क्या रहा है कि the difference between the electron के इन within maximum to किसमें होगी neon and fluorine and chlorine किसकी ज्यादा है chlorine की ज्यादा है Argan and fluorine ah fluorine fluorine और chlorine की अब argon and neon किक प्लस में ज्यादा है उसकी chlorine की my एसाधा ज़्यादा अगया ऐसे लिगो और इन्धेल्पी आरगन की तोड़ी सी अच्छी वह ज्यादा एकोमडेट कर पाएगा नियोन कम बरेदन वो प्लोरीन की ज्याद है किस से फ्लोरीन से तो सब्सक्राइब डिफ्रेंस नियोन और आर गरमाया डेटावेस याद करने की जरूएगा थीक अगला कोशन क्या कर रहा है अगला कोशन कर रहा है मैस्स दफॉल इंगलिश तो फोर क लेकिन हमें ऐसे मिलाना है कि एक ही एक मिल पाए तो इसका फिस्ट क्या आग्या 3 मिल गया ठीक एह और सबसे एक मेच कर रहा है प्यटि इसलिए हम ऐसा मिला रहा है तो इसका अंसर क्या अगया अगर यह मल्टिकरक्ट होता हो तो तो इसमें आंसर कही आ या तो आंसर का कौन से मैच कर रहा है वन मैच कर रहा देखो कि वह सवाल इस्ट्रक्चर सही लगाने वाला आया अगला सवाल देखते हैं अगला सवाल कर रहा है कि CLO radical है और NO2 के पास भी radical है free electron तो यह अपस में जुड़ी जाएंगे तो CLO और NO2 बन गया यह अब इसका structure अगर तुम बना पाओ धंसे ठीक तो यह ऐसा बनेगा अब water से जब reaction होगी तो water इस पर attack करेगा leaving group कौन बढ़िया यह leaving group बढ़िया तो यह leave कर जाएगा यह leave करेगा तो CLO minus बना देगा और HNO2 बना देगा HNO3 बना देगा ठीक सही है HNO3 बना देगा अब HNO3 बना यह तो HNO3 ऐसे H दे देगा तो यह बन जाएगा HOCl और बन जाएगा HNO3 तो पानी में HNO3 बनी रहेगा तो क्या बन गया X बन गया क्या हमारा CLO2 यह बन गया X CLO NO2 फिर यह क्या बन गया यह बन गया हमारा HOCl बन गया Y और यह बन गया Z खतम होगी कहानी आंसर आगया C सिंपल था बुद्धी लागे करोगे तो आसानी से हो जाएगा ठीक अब क्या कहा रहा देगो यह भी कॉपी का लिखा हुआ सवाल बिल्कुल कि कि bond dissociation energies का order EH2 molecules में क्या होगा oxygen sulfur selenium tellenium में क्या होगा ABCD यह तो अभी हमने mark करके तो हम बताई था कल की class में कि यह order important है तो simple सा अनसर था इसका तो अगला क्या कह रहा है यह question basically जो कह रहा है कि A obtained by ostwald method involving air oxidation of ammonia अब ostwald method से ammonia का जब oxidation किया था platinum की presence में हम लोगों ने तो क्या बन गया था NO बनी थी ठीक और पानी बन गया था जो NO बनी तो यह करा है A NO है और further oxidation जब O2 से करा है तो क्या बन गई थी NO2 बन गई थी तो यह B है B on hydration forms HNO, H2O से इसकी जब reaction कराएंगे तो क्या करा है OXO acid बनाता है तो बिल्कुल ठीक बात है OXO acid तो बनाता ही है Water से reaction कराएंगे क्या बनाएंगे इसकी HNO3 बनाएंगे और NO फिर से produce हो जाएगे ठीक ठीक एनो कैसे आए और ब्राउन रिंग टेस्ट भी दे रही तो A के बारे में तो सारी information है तो A है नो और B क्या है नो टू तो इसका answer क्या जाएगा 3 है जाएगा Simple चलो अगला फिर से क्या आगया अगला फिर से हमारा आगया क्या Asserson Reason क्या गराँ Methane and steam passed over heated nickel to produce hydrogen gas ठीक बिलकुल सही statement लिखा है यह इसमें कोई गलती नहीं है ठीक यह statement बिलकुल NCRT का लिखा है कि in steam और मेधेन अगर हम reform करने तो Methane reacts with steam under 2.35 ATM pressure in presence of nickel catalyst to produce hydrogen gas and CO ठीक और relatively small amount में CO2 भी produce होती है तो क्या क्या बनाती है निकल और मेधेन जब steam के ऊपर Methane को पास करते हैं in presence of nickel catalyst तो उससे hydrogen gas बनती है Sodium reacts with sodium nitrite reacts with ammonium chloride to give H2O, N2O and NACM तो देख लेते हैं, देख लेते हैं क्या करा है कि sodium nitrite reacts with NH4Cl तो NH4Cl से इसकी reaction होई तो क्या बन गया है वाई, यह NNO2Cl वाली reaction है तो N2 plus H2O plus NACL बना या फिर अगर हम इससे बना ले, NH4 NO2 बना ले और इसे heat कर दे तब भी क्या बन जाएगी इससे बन जाएगी N2 plus H2O, तो यह बिल्कु सही है, दोनों statement ठीक लिखे हैं तो answer क्या आ जाएगा, 4 आ जाएगा, ठीक है अगला question देख लेता है, करा 1 mol of P4 react with 8 mol of SO2, तो कि 4 mol of A, X mols of SO2 and 2 mols of B तो A, B और X बताने हमें, तो हम लिख देते हैं, P4 की reaction 8 mols of SOCl2, जो कितने भले लोग हैं लिख दिया तो इससे obviously PCL5 बनाना चाहिए हमें, SO2 तो कही रहा है, और PCL5, SO2 के अलाबा क्या बनेगा, H2, CL2 बन जाएगा, ठीक तो इसकी reaction कराते हैं, तो इससे balance कर दो, तो 4 mols बन गया, किसके A के, यह A आ गया X mols बनें, SO2 के, तो S के कितने mols बनेंगे, अब S के चार mols बन जाएगे यहां से, और 2 mols बनेंगे, H2, CL2 के, ठीक, 2 mols कहा रहा है, तो फिर क्या answer आ गया, answer आ गया हमारे पास, B, ठीक है, simple सवाल, आसान answer, अगले question की बात करते हैं, अगला question क्या कहा रहा है, incorrect statement upon borazine, borazine क यह क्या थी, inorganic, बेंजीन थी, inorganic बेंजीन कैसे बनाता है, बना लेते हैं, इस inorganic बेंजीन का structure भी, ठीक, inorganic बेंजीन का structure अगर हम से बन गया है, तो जिनकी बहुत आसान हो गई, अब इसके बारे में जो जो पूछ रहा हो, सब बताते हैं, पहले देख लेते हैं, कि in इन और्गनिक बेंजीन बन गई अब कह रहा है कि इट कंटेंस बनाना पॉंड पहले ही स्टेटमेंट कर ला था बनाना पॉंड तो B2S6 में थे रियक्ट वाटर कर लेती है बनेगा ब्लस हाइड्रोजन गैस निकलेगी तो ठीक है यह रख लेना इंपॉर्टेंट हो गई है तो इसे ध्यान रखेंगे लोग भूलेंगे नहीं आगे बात करता है अगला देखता है क्या कहा रहा है देक्रट ग्रूप फैलाइट्स विच कैन बी ऑक्सिदाइज बाई इन एकिडिक मीडियम में ऐक्सिदिक की से ऑक्सिदाइज करतेगा क्योंकि आइवडीन की सबसे यह तेंडनेंसी ऑक्सिदाइज होने की अगला क्या कहरा है नंबर ओफ पी ओ बॉपी बॉंड्स इन ह 4 पी टू से बिल्कुल कॉपी का लेका वह सवाल है ना तो देख लिए है जब्लैर देख लगा दिया में फिर पी ओ फ्रीप ट्राइस का बनाएंगे ट्राइमर है तो यह ऑ एच्ट डबल बॉंड़ तो इधर भी OH इधर double bond हो इधर भी OH इधर double bond हो और कह रहा है P4O10 तो P4O10 कैसे बनाएंगे तो P4O10 भी बना लिया अब क्या कह रहा है अब कह रहा है मैं POP bond बताने तो जरह गिन लो भाई POP bond एक यहाँ पे आया दो तीन चार चार हो गए इसमें किनना जरह यह इसमें ध्यान से गिनना 5 6 7 8 8 हो गए सब में अच्छा अलग-अलग बताने हो मैं total गिनना 9 or 10 तो total count कर लो देखो इसमें कितना आया इसमें आया एक इसमें आये 3 और इसमें आये 6 तो एक तीन शे का और कौन सा है, फोर ओप्शन है, मार्क कर दिया, तो मैं इस्ट्रक्चर यहाद हो न, चाहिए यह दैट सेट, खतम ना रही है, अगला क्या कर रहा है, कर रेक्शन ओफ बी यो विद अमोनिया, एंड हीड्रोजन फ्लॉराइड देखो, यह वही सवाल फिर स पोजिशन के इस बी ये फ्लॉराइड तो देखो, वही रेक्शन फिर से लिख दें, कि बी यो की रेक्शन अमोनिया से करा दें, इन प्रेसेंस ओफ एच फ, तो इससे क्या बन जाएगा, इसमें तो बताईए, एन एच फॉर होल ट्वाइस, बी ये फॉर बन जाएगा, प अमोनिया और एच फ्लिक लो या फिर नेच फॉर है फ्लिक लो एक ही बात है, तो पहले ही से कहा दिया, तो सिंपल सवाल दिया, बिल्कुल, ठीक, पार्चल्टी नहीं कर, रहर शेट में साही सवाल दे रहा है, विच आप दा फॉल्लिंग, विच आप दा फॉस्फोरस ऑक पी एच बॉन्ड कैन रेडियूस, एजी नो थी, ठीक, तो जैसे अगर हमने एक रेक्शन तुम्हें याद हो लिखी थी कि एजी नो थी की रेक्शन किस से करा दो, वाटर और एस थी पॉर टू से करा दो, क्योंकि एस थी पॉर टू पें कतना है पी एज बॉन्ड थे, तो बन जाएगा, और क्या बन जाएगा, एस थी पॉर बन जाएगा, बस ठीक, तो अब इसमें तुम्हें डूंड ना किसमें पी एच बॉन्ड किसमें है, पी एच बॉन्ड फाइब मेर देख लो जारा ध्यान से, इसमें तो नहीं है, ये तो हम अभी दोनों बनाई चुके, यह तरवी है चाहेगा यह भी हमनों ने बना रखा है ठीक तो जिसमें पी एज बॉन्ट है वो यह काम कर देगा बिल्कुल रेक्शन तो यह बन गया अब जो एब बना उसकी रेक्शन अगर हम पानी से करा दे है तो क्या बनाएगा थीक अगला सवाल देज़ लए अगला सवाल तो नहाइती सरल अटू को संडाइट से रखेंगे तो क्या बनाएगा तो टूटेगा औप्सीजन में और अनो में जो ऑप्सीजन है वो ओटू से रेक्शन करके क्या बना देगी ओट्री बना देगी तो क्या आ गया गया डी ओट्री बी आ गया ओट्री एक्स आ गया euro और यह सहीं ए साथ black accurately तो यह तो chloride है, agno3 के साथ दे रहा है, cardio white precipitated, तो CL minus किसे के साथ देगा, agno3 के साथ cardio white precipitated बिल्कुल देगा, और क्या बना देगा, agcl बना देगा, यह white color का PPT आ गया, plus no3 minus चला गया, जो NH4OH में dissolve हो जाता है, यह तो हम जानते हैं, पहले से NH4OH में dissolve होके, क्या होना देता है, agns3 whole twice CL, तो क्या बन गया, agcl और agns3 whole twice CL, बिल्कुल मतब चाओन नहीं खोर सवाल हैं, इसमें ज़्यादा परिशान हों नहीं करूँ, अतना ही है, अब objective खतम होगे, integer आगे क्यारा, sum of pie months present in per oxo-disulphuric acid, per oxo-disulphuric acid is H2-H2O8, और per oxo-disulphuric acid is H2-H2O7, यह हम दोनों chemical warning में कर चुका, और मैं फिर से एक बार अभी chemical warning का रिजन कर वाँगा, तो फिर करवादूँगा, ठीक है, परिशान होने की ज़रूद नहीं है, तो कैसे बनाएंगे, OH, S-O, O-S-O, O-H, और O-H, O-S-O, O-S-O, और O-H, तो 4 pi want इसमें हैं, 4 इसमें तो total कितने आगा है, total chai, कितने आगा है, 8 pi want सागा है, खतम हो गया सवाल, simple, अगला देखो क्या कहा रहा है, अभी मैंने बताया था तो तुम्हें की question आया था, क्या, पिछली class में की, अने टू, B4, क्या लिखा है, यह borrex है, तो अने टू, B4, O, X, O, H, Y और Z, H, 2, O लिखा हुआ है, अक्शूल फॉर्मूला क्या होता है, अक्शूल फॉर्मूला तो मैंने कही थी, कि याद रखना है इस बात को, तो अक्शूल फॉर्मूला क्या है, एने 2 बी 4 5 ओएच 4 यह वाई है ठीक ओएच 4.8 होता है तो हमें क्या निकालना X plus Y plus Z तो X की वेल्यू कितनी हागी X की वेल्यू आगी 5 Y की वेल्यू आगी 4 और Z की वेल्यू आगी 8 तो इन सबको count कर लो तो 8, 5, 13, 14 तो X plus Y plus Z कितना आगया अगला देखते हैं अगला क्या कर रहा है कर रहा है तो इसमें कितने हुए नाइटरन के हो गया है कितने 7 और ऑक्सिएन के हो गया 16 तो 23 हो गया ICl- के I का हो गया और में मतलब 7 और 1 8 माइनस आगया तो यह नहीं हुआ BRF3 में BR-rd हो गया ठीक CL-O2 में CL-rd हो गया NO-2 में तो अच्छा NOT पूँच रहा है ओख हमने odd बाल लगा दी है NOT पूच रहा है तो इसमें किसमें हो गया यह तो NOT पूच रहा है ना तो यह odd हो गया BRF3 में भी odd नहीं होगा क्योंकि बिरोमीन के पास 7 ते 3 बाल मन के चार बचे odd नहीं है CL-O2 में odd है NO-2 में odd नहीं है ठीक तो आंसर कितना आ गया 3 आ गया खताम हो गया NO-2 odd ही है मैं पहले odd बाल लगने लग रहा था यह हो जाता है गरबड़ पेपर में तुमसे भी हो सकता है टोटल नमबर अप क्या करा है Acidic Oxide है रहे यार तो यह कैसा है यह Acidic है 1 2 यह तो Neutral है यह Acidic 3 SO2 Acidic CO कैसी है Neutral ठीक CO कैसा है Basic NO2B कैसा है Basic और NO कैसा है Neutral ठीक तो कितने आगए 4 आगए टोटल अंसर भी 4 है कोई दिक्कत नहीं आसानी से लिख दिया गया Simple सबल अगला कहा रहा है The Difference in the Oxidation State Between XC Atoms State of XC Between the Oxidized Product of XC Form On the Complete Hydrolysis of XCF4 and XCF XCF4 and XCF अचा हो दो बल लिग गया यह काट देना यहाँ पर थोड़ा सा रहर है वो प्रिंट में तो में सही मिलेगा यहाँ पर काट देता है इसे रुज़ा सही कर देता है कि यह क्या है Is लिखा हुआ है ठीक है ठीक यह Is एकेब ठीक ऐसा खिलेता है कुछ-कुछ यहाँ रही जाता है कि इतने भी ट्रेक्टिफाई करो कुछ शूटी जाता है लेंगिन पीडियाफ में ठीक आएगा ठीक है तो माँ पास सही कोशन पहुचेगा तो XCF4 की रेक्शन क्या कर दें 12H2O से करा दें तो इससे बन जाता है XCO3 प्लस 4XC प्लस 24HF तो इसकी उक्सरेशन नमबर यहाँ प्लस 4 से कहां गई प्लस 6 में गई तो उक्सरेशन नमबर चेंज कितना आ गया 2 आ गया ठीक उक्सरेशन नमबर चेंज कितना आया 2 आया ठीक है चलो अगला देखते है है प्लस 7,800 सब्ससाद की सिग्मा इसे पनाँ 奪ाइो फोस्फरिक तब मेरे अगाए पाइरो फोस्फरिक–पाइरो फोस्फरिक लीट पाइरो फोस्परिक–एरी के लो पी डॉ Almighty फो फोस्फरिक की होच होच ऐच तो पी डॉद होच तो तो होंच और जोसिक्मा बांड कहाँ ज्वांड मालय त। अगले। तो सिक्मा बॉंट आ गए 12 और पाई बॉंट कितने आ गए पाई बॉंट सा गए 2 तो रिश्यो कितना आ गए 6 खतम होगे आंसर आ गया 6 ठीक है सिंपल है कोई दिक्कत नहीं अगला सवाल इससे सरल सवाल क्या हो सकता है हाइपो फॉस्फोरिक असिट क्या होता है एच 4 पी 2 ओ 6 तो यह हो गया 1 इंटू 4 बच्पन के तरीके से कर लेते हैं 1 इंटू 4 प्लस 2 इंटू X प्लस माइनस 2 इंटू 6 इक्वर्स टू 0 तो X के वैल इस्ट्रक्चर तो बना ही लोगे कॉपी से है न देख के अगला सवाल देख लेता है करा है जनॉन रियक्ष्ण किस से करा ही XE F4 जब XE F5 से रिक्ष्ण करता तो XE F3+, और Sb F6- बना देता है तो इसमें M की वैलिव आ गई 3 M की वैलिव आ गई 3 N की वैलिव आ गई 1 N के बाद किस की वैलिव आ गई Y की वैलिव आ गई 6र Z की वैलिव आ गई 1 सबको add कर दो तो 3 plus 1 plus 6 plus 1 कितनी आ गई 4 और 7 11 आ गई तो answer आ गया कितना 11 आ गया तो सवाल ही खतम हो गया ठीक अगला सवाल देख रहते हैं अगला सवाल क्या कह रहा है sum of oxidation state of bromine in bromic acid and per bromic acid तो bromic acid is HbRO3 bromic acid is HbRO3 और per bromic acid is HbRO4 तो इसमें oxidation number plus 5 है इसमें plus 7 है तो total कितना sum आ गया 12 आ गया खतम होगे सवाल तो इस तरह दो हमने PYQs भी complete कर लिए किसके 2023 के हमनोंने PYQ complete कर लिए 30 मिनट में 35 कोशन लगा बहुत तेज नहीं लगाया ठीक है न फटा फटे ने करके complete करो अगला चेप्टर जो आने वाला है वो more concept और redox मिलके आएगा तो उनके लिए तयार रहे ना ठीक है चलो मिलते हैं तब तक के लिए thank you very much take care bye bye ध्यान अको पब्लिक में share करो subscribe करो और test series अगर join करने हैं तो कर लो ठीक है चलो bye